तो हम एक महिला होने के नाते सरकार से और बिहार सरकार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से पूछना चाहते हैं कि कितनी महिलाओं को आप विधवा बनाइएगा। लेकिन अब तो स्थिति ऐसी हो गई है कि गांव-गांव में शराब बन रहा है। हम कहाँ का नाम लें, किस ज़िला का नाम लें, अब किसी ज़िले में चले जाइए। तो हम सरकार से मांग करते हैं कि शराबबंदी बिल्कुल ख़त्म, एकदम फेलियर प्रोग्राम है और बिहार में फिर से शराब खुलनी चाहिए। ये कौन सा कानून है भाई कि पहली बार पियोगे तो इतना फाइन होगा, दूसरी बार पियोगे तो इतना फाइन होगा और तीसरी बार पियोगे तो छूट जाओगे। तो शराब आएगा तब ना पिएगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ रोहित। आपको बता दें कि बिहार में 2016 से शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन देखिए आए दिन लगातार ये देखने को मिलता है कि जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत होती है। और ऐसे ही देखिए एक ताज़ा मामला जो है वो निकलकर Chhapra Siwan से सामने आ रहा है, जहां पर जहरीली शराब पीने से कई लोगों की मौत हो चुकी है और वहीं बात करें तो कई लोगों की जो हालत है वो गंभीर बनी हुई है। देखिए मेरे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस की विधायिका हैं प्रतिमा कुमारी जी। मैम, एक जहां एक तरफ सरकार दावा करती है कि शराबबंदी कानून सफल है,
धन्यवाद। बिल्कुल फेलियर है और हम व्यक्तिगत रूप से एक महिला होने के नाते जब से शराबबंदी हुई है मैंने सरकार के पक्ष में और विपक्ष में रहते हुए कहा कि शराबबंदी बिल-, बिल्कुल फेलियर कार्यक्रम है, बिल्कुल फेलियर नियम बनाया गया है जो कि गरीब गुरबा आम आवाम को एक ये मौत का सौदागर बन गया है। जितने भी शराब माफिया हैं वो शराब बेच रहे हैं, सफ़ेद पोश लोगों का खजाना भरा जा रहा है और सरकार गहरी नींद में सोई हुई है। हमने कल सुना, जदयू के एक प्रवक्ता ने कहा कि ये जो शराबबंदी है महिलाओं के कहने पे हुआ। तो हम एक महिला होने के नाते सरकार से और बिहार सरकार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से पूछना चाहते हैं कि कितनी महिलाओं को आप विधवा बनाइएगा, कितनी बच्चियों को आप अनाथ कीजिएगा, तब जा कर के आपकी नींद खुलेगी। शराबबंदी कानून नहीं था तो भी तो एक्साइज एक्ट में था कि जो शराब पीते हैं वो जेल जाएंगे, उनको सज़ा होगी, उनको फ़ाइन होगा। फ़ाइन तब भी होता था, लाखों लाख करोड़ों रुपया रेवेन्यू आता था फ़ाइन से, दुकान चलती थी उससे भी आता था। इतनी जहरीली शराब कांड एका दुक्का कभी होता भी होगा तो हमको नहीं लगता है कि लोग मरते थे। लेकिन अब तो स्थिति ऐसी हो गई है कि गांव-गांव में शराब बन रहा है। हम कहाँ का नाम लें, किस ज़िला का नाम लें, अब किसी ज़िले में चले जाइए वहाँ पर अभी तो ये रिपोर्ट भी है, सरकार को भी पता होगा कि लगभग सवा सौ सवा सौ करोड़ लीटर अंग्रेजी शराब और तीन, तीन करोड़ लीटर विदेशी शराब पकड़ाया। इतना पकड़ा गया शराबबंदी के बाद, तो जब बिक रहा होगा उसका कोई तो आंकड़ा है नहीं सरकार के पास। और अभी तक आपने पियक्कड़ को जेल भेजा, बहुत सारे पियक्कड़ को जेल भेजा, कितने माफियाओं को अपने मौत की सज़ा दी। जब ये कानून बना तो हुआ कि उनको मौत की सज़ा होगी, उनके घर को सील कर दिया जाएगा, उसमें स्कूल खोले जाएंगे। जब बड़े बड़े रसूखदार लोग पकड़े जाने लगे तो तुरंत कानून में संशोधन हो गया। तो हम सरकार से मांग करते हैं कि शराबबंदी बिल्कुल ख़त्म, एकदम फेलियर प्रोग्राम है, शराबबंदी ख़त्म होना चाहिए और बिहार में फिर से शराब खुलनी चाहिए ताकि हम वैसे लोगों की जान बचा सकें, वो जवान महिलाएं जिनके पति बच्चे समय से पहले काल कभी काल के गाल में चले जा रहे हैं और उनको उनको देखने वाला कोई नहीं है, कमा के खिलाने वाला कोई नहीं है, वैसी परिस्थिति में उनका जीवन बिल्कुल नर्क हो जा रहा है। तो सरकार सिर्फ अपना पीठ थपथपाने के लिए नहीं होती है, बल्कि जनता के दुख और सुख उसका भी ख्याल सरकार को ही रखना पड़ता है। यदि महिला की बात कही जाती है कि महिलाओं के कहने पे हुआ है, तो एक महिला होने के नाते हम सरकार से मांग करते हैं कि शराब की दुकान खुलनी चाहिए।
खुलनी चाहिए। अच्छा मैम, एक एक सवाल ये भी है कि जहाँ एक तरफ हाहाकार मचा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ जो मद्य निषेध विभाग के मंत्री हैं वो कह रहे हैं कि शराबबंदी कानून पूरी तरीके से बिहार में सख्त है, लागू है, जो दोषी है उन पर कार्रवाई भी हो रही है।
क्या कार्रवाई किए हैं? कितना माफियाओं को जेल भेजे हैं, कितने को फांसी की सजा हुई, कितने माफियाओं का घर सील हुआ। इनके थाने हैं, एक्साइज मिनिस्टर साहब को हम कहना चाहते हैं कि बिहार के पुलिस के थाने की बोली लग रही है, थानेदार जो हैं वो शराब माफियाओं के साथ के प्रतिशत पे परसेंटेज फिक्स करके शराब बिकवा रहे हैं और कोई बोलता है तो उसकी हत्या करा दी जाती है। है जवाब मंत्री जी के पास? सिर्फ बोल देने से, कह देने से, सरकार में बैठे तो इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी बोल के निकल जाइएगा। सरकार में बैठे हैं तो जिम्मेवारी आप फिक्स कीजिए कि आपकी जिम्मेवारी क्या है और उस जिम्मेवारी को आपको निर्वहन करने की आवश्यकता है।
जी
आप बोल के इस तरह से नहीं निकल जाइएगा। मशरख में सैकड़ों महिलाएं विधवा हो गई, अभी सत्ता बत्तीस सैंतीस आदमी मर गए, बत्तीस सैंतीस उससे ज़्यादा भी लोग मरे हैं, चवालीस लोगों का हमको लगता है कि सौ से भी ऊपर जाएगा।
जी। बत्तीस लोग की मौत हो चुकी जी, चौवालीस लोग का हालत गंभीर है। हम्म हम्म हम्म
तो ये त्योहारों के टाइम में इस तरीके का जो शराब का खेप आ रहा है, लोग पी के मर जा रहे हैं और सरकार कह रही है कि शराबबंदी लागू रहेगा, तो सफल नहीं है, बिल्कुल विफल है।
सफल है।
और सरकार इस तरीके का जब जोर दे के कह रही कि लागू रहेगा तो लगता है कि कहीं ना कहीं शराब माफियाओं से सरकार की साठगांठ है और ऐसी स्थिति न उत्पन्न हो जाए जिस तरह इटली में हुआ था कि शराब माफिया ही बिहार को चलाएं।
अच्छा मैम, एक एक आखिरी सवाल होगा मैम कि जहां एक तरफ सत्ता पक्ष के तमाम जो नेता हैं, प्रवक्ता हैं, वो दावे पे दावे करते नजर आ रहे हैं कि शराबबंदी सफल है, लेकिन आए दिन लगातार ये घटना देखने को मिलती है। इससे पहले भी Chhapra के मशरफ में बड़ी घटना देखने को मिली थी और इस बार भी।
देखिए, हम तो यही कहते हैं कि ज़्यादातर प्रवक्ता सत्ता पक्ष के पुरुष ही हैं, तो ज़्यादातर पुरुष ही मर रहे हैं। क्यों नहीं अभियान निकाल रहे हैं कि भाई शराब मत पियो, यदि सफल है तो मत पियो। ये कौन सा कानून है भाई कि पहली बार पियोगे तो इतना फाइन होगा, दूसरी बार पियोगे तो इतना फाइन होगा और तीसरी बार पियोगे तो छूट जाओगे। तो शराब आएगा तब ना पिएगा। तो ये तो जाहिर सी बात है कि शराब बिक रहा है, शराब बनाया जा रहा है, शराब आ रहा है, लोग पी रहे हैं। ये सब कानून बना करके लोगों को मूर्ख बनाने की आवश्यकता नहीं है। बिहार की जनता को बचाइए, गरीब गुरबा को। वो एक दिन कमाता है तो दस पर, एक व्यक्ति कमाता है तो दस का पालन पोषण करता है। एक व्यक्ति यदि चला जाएगा तो आपके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी एक वोट है वो, लेकिन अपने परिवार के लिए पूरा संसार है वो।
देखिए मेरे साथ कांग्रेस विधायिका प्रतिमा कुमारी जी थे। आपको बता दें कि देखिए जिस तरीके से बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन आए दिन लगातार देखा जाता है कि जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत होती है। और ऐसे ही देखिए एक ताज़ा खबर निकलकर Chhapra Siwan से सामने आ रहा है, जहां पर देखिए जहरीली शराब पीने से कई लोगों की मौत हो गई है और वहीं कई लोगों का जो हालत है वो गंभीर बना हुआ है। देखिए हाहाकार मचा हुआ है। और वहीं देखिए जो कांग्रेस की विधायिका है साफ साफ कह दिया कि पूरी तरीके से जो शराबबंदी कानून है वो फेलुअर है। सरकार को शराबबंदी जो कानून है वो ख़त्म करना चाहिए और शराब फिर से चालू कर देना चाहिए। साथ ही साथ ये भी पूछ रही है सरकार से और मद्य निषेध विभाग के मंत्री से और सीएम नीतीश से कि आखिर कब तक महिलाओं को इस तरीके से विधवा बनाइएगा और बच्चे बच्चियों को अनाथ बनाइएगा। और साफ तौर पर कहते नजर आ रही है कि शराबबंदी कानून को फिर से लागू करना चाहिए। और भी क्या कुछ कहना था, आपने तमाम चीज़ें इस वीडियो में देखी है। बस इस तरह की तमाम खबरों के साथ आप मेरे साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।
तो हम एक महिला होने के नाते सरकार से और बिहार सरकार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से पूछना चाहते हैं कि कितनी महिलाओं को आप विधवा बनाइएगा। लेकिन अब तो स्थिति ऐसी हो गई है कि गांव-गांव में शराब बन रहा है। हम कहाँ का नाम लें, किस ज़िला का नाम लें, अब किसी ज़िले में चले जाइए। तो हम सरकार से मांग करते हैं कि शराबबंदी बिल्कुल ख़त्म, एकदम फेलियर प्रोग्राम है और बिहार में फिर से शराब खुलनी चाहिए। ये कौन सा कानून है भाई कि पहली बार पियोगे तो इतना फाइन होगा, दूसरी बार पियोगे तो इतना फाइन होगा और तीसरी बार पियोगे तो छूट जाओगे। तो शराब आएगा तब ना पिएगा। और अभी तक आपने पियक्कड़ को जेल भेजा, बहुत सारे पियक्कड़ को जेल भेजा, कितने माफियाओं को आपने मौत की सज़ा दी।